दुनिया भर में आपको बहुत से अजीबोगरीब लोग और जगहें देखने को मिलेगी। अगर किसी से पूछा जाए कि घोंसले में कौन रहता है तो लगभग सभी का जवाब होगा पक्षी। लेकिन अगर कोई कहे कि इंसान भी घोंसले में रहते हैं तो इस पर कोई भी यकीन नहीं करेगा, क्योंकि हर इंसान का एक आलीशान घर का सपना होता है। हर कोई चाहता है कि उसका अपना एक घर हो और उसमें सारी सुख सुविधाएँ उपलब्ध हो। लेकिन इस लेख में हम आपको इंसानों के एक ऐसे घरों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में जानकर आप हैरान रह जाएंगे। इस गांव का नाम है kandovan. दरअसल iran के kandovan गांव के लोगों के बीच घोंसलानुमा घरों में रहने की परंपरा काफ़ी पुरानी है। यह गांव अपनी परंपरा और अद्भुत रहन-सहन के लिए पूरी दुनिया में मशहूर है। इस गांव के लोग पक्षियों की तरह मिट्टी के घोंसले नुमा घर बनाकर रहते हैं। kandovan मतलब मधुमक्खियों का घोंसला होता है। दिलचस्प बात यह है कि यहाँ लोग एक दो साल नहीं बल्कि पिछले 700 सालों से इन्हीं घोंसले नुमा घरों में रहते हैं। ये लोग कई पीढ़ियों से इन घरों में रह रहे हैं। kandovan के प्रारंभिक निवासी यहाँ हमलावर मंगोलों से बचने के लिए आए थे। दरअसल यहाँ मंगोलों की दहशत काफी समय पहले से ही थी। यहाँ के पूर्वजों ने मंगोलों के हमले से अपनी जान बचाने के लिए दूर दराज के इस क्षेत्र में ऐसे घर बनाए थे। हमलावर मंगोलों से बचने के लिए इन लोगों के पूर्वजों ने ज्वालामुखी की चट्टानों को खोद डाला और इसे अपना स्थायी घर बना लिया। इन घरों की एक खास बात यह है कि यह घर वातावरण के अनुकूल रहते हैं। यह ठंड के मौसम में गर्मी और गर्मी में ठंडक का एहसास होता है। यह घर देखने में तो काफ़ी अजीब लगते हैं, लेकिन काफ़ी आरामदायक भी होते हैं। 700 साल पुराने इस गांव के लोगों को ठंड में हीटर और गर्मी में एसी की जरूरत नहीं पड़ती है। kandovan अब iran के सबसे लोकप्रिय पर्यटन स्थलों में से एक है। चट्टानों को खोदकर बने घर यहाँ आने वाले पर्यटकों के लिए अद्भुत नज़ारा प्रस्तुत करते हैं। kandovan के निवासियों का मुख्य पेशा कृषि और पशुपालन है। दुनिया भर में यह गांव अपने अनोखे घरों के लिए पहचाना जाने लगा है। अब iran के इस गांव ने एक बड़े कस्बे की शक्ल ले ली है। खास बात यह है कि इनमें ज़्यादातर मकान चार मंजिला है। यहाँ के लोगों की कमाई का जरिया कृषि और भेड़ पालन है, लेकिन अच्छी कमाई टूरिज्म से ही होती है। इसलिए यहाँ के लोग हैंडीक्राफ्ट बनाकर बेचते हैं। लोगों ने अपने घरों को हेरिटेज होटल में बदल दिया है। चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।